हेलो दोस्तों, जैसा कि आप सब जानते हैं, एक ब्रेकिंग न्यूज़ है जिसमें कि सारी चाइनीज़ एप्लीकेशन, जिसमें TikTok के अलावा 58 और एप्लीकेशंस को बैन कर दिया गया है इंडिया में। मैं आपको उन सारी एप्लीकेशंस का एक एक करके नाम बताऊंगा और आपको मैं पूरी लिस्ट समझाऊंगा। तो चलिए बढ़ते हैं। सबसे पहले TikTok. TikTok आप जानते हैं सबसे ज़्यादा मुजरा कंटेंट वाली ऐप। Share it, जिससे आप अपना डेटा शेयर करते हैं। उसके अगली ऐप है Kwai ऐप। फिर आती है UC Browser ऐप, उसके अगली है Baidu map जिसमें आप मैप वगैरह देखते हैं। फिर Shein ऐप, फिर Clash of किंग्स, नेक्स्ट है ड्यू बैटरी सेवर, उससे अगली ऐप है हेलो, फिर आती है लाइकी ऐप, उससे नेक्स्ट ऐप है you cam makeup, sorry girls, फिर नेक्स्ट ऐप है MI कम्युनिटी, फिर है सी एम ब्राउज़र्स, फिर है वायरस क्लीनर। चलो वायरस क्लीन करने के लिए हमारे पास बहुत सारी ऐप्स हैं इंडिया में। Apps browser, ROM we, next है club factory शॉपिंग ऐप, उससे नेक्स्ट है News डॉग, फिर है ब्यूटी प्लस, फिर से मैं सॉरी बोलना चाहूँगा गर्ल्स को। नेक्स्ट है we chat, उससे नेक्स्ट है UC News, उसके बाद है क्यू क्यू मेल, उसके नेक्स्ट है वीबो, उसके नेक्स्ट है जेंडर, उससे आगे बढ़ते हैं क्यू क्यू म्यूज़िक, फिर नेक्स्ट है Q Q news feed, Bigo live, selfie city, mail master, parallel space जिसमें आप दो दो एप्लीकेशंस एक साथ चला सकते हैं एक ही फ़ोन में, MI वीडियो कॉल, शाओमी की ऐप है ये, उसके नेक्स्ट है we sink, उससे नेक्स्ट है E S file explorer, next app है Viva video Q U video ink, next app है Meitu, Vigo video is the next जो कि TikTok की ही बहन है। नेक्स्ट वीडियो स्टेटस जो कि वीडियो स्टेटस बनाने के लिए है, थोड़ी थोड़ी TikTok से मिलती जुलती है। फिर है डी यू रिकॉर्डर जिसमें आप शायद स्क्रीन रिकॉर्ड कर सकते थे। उसके नेक्स्ट है वॉल्ट हाइड, तो ये आप चेक कर लेना अगर आपने अपनी कुछ फ़ोटोज़ वगैरह अपनी हाइड की हुई है इस ऐप के थ्रू तो प्लीज़ उन्हें पहले ही सेव कर लें वरना वो उड़ सकती हैं। उससे नेक्स्ट है cache cleaner D U app studio, उससे नेक्स्ट है डी यू क्लीनर जो कि वायरस क्लीनर ऐप थी। फिर है डी यू ब्राउज़र, ब्राउज़र बहुत सारे हो चुके हैं वैसे चाइनीज़ ऐप में। फिर है Hago play with new friends, तो ये एक तरह की चैट ऐप है जिसमें गेम और चैट एक साथ चलता है। फिर है कैम स्कैनर, हाँ तो कैम स्कैनर्स तो बहुत ज़्यादा यूज़ होती है ऑफिशियली और कॉरपोरेट में, तो अब इसका ध्यान रखें, यूज़ नहीं करनी है। फिर है क्लीन मास्टर, चीता मोबाइल, फिर है नेक्स्ट वंडर कैमरा, उसके बाद आती है फ़ोटो वंडर, फिर है क्यू क्यू प्लेयर, फिर है we meet, ये भी एक चैटिंग वेबसाइट है।
एप्लीकेशन है। फिर है स्वीट सेल्फी, इसमें वही बहुत सारे फिल्टर्स लगा के शक्ल चेंज की जाती है। फिर है बाइडू ट्रांसलेट, गूगल ट्रांसलेट की तरह है। फिर है वी मेट, TikTok की दूसरी बहन। फिर है क्यू क्यू इंटरनेशनल, उससे नेक्स्ट है क्यू क्यू सिक्योरिटी सेंटर, फिर आती है क्यू क्यू लॉन्चर, फिर है यू वीडियो जो कि TikTok जैसी ही है। फिर आती है वी फ्लाई स्टेटस वीडियो, तो TikTok टाइप ही है। फिर आती है mobile legends and the last one is D U privacy. Thank you so much दोस्तों वीडियो देखने के लिए। अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मैं आगे और भी वीडियोस लाता रहूँगा और आप मुझे इंस्टाग्राम पर डीएम भी कर सकते हैं, लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। Thank you so much.